Hello everyone, welcome back to my channel that is lectures by Dr. Shivi Bhasin. आज हम एक नया टॉपिक लेकर आए हैं जो कि हमारे बीएससी बायोटेक के सिलेबस में है और दूसरे भी जो स्टूडेंट्स हैं माइक्रो के बायोटेक के उनके लिए एक इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है, तो वो है Microbial Fermentation। तो ये एकदम बेसिक सा टॉपिक है जिसके बारे में हम बिल्कुल बेसिक बात ही करेंगे। एक एलिमेंट्री आइडिया दिया गया है यहाँ आपको फर्मेंटेशन के लिए। अब इससे आगे जो डिटेल्स हैं वो आप फिफ्थ सेमेस्टर में पढ़ेंगे। ओके, तो सबसे पहले हम देखेंगे इंट्रोडक्शन, हिस्ट्री, फिर सीधे फर्मेंटेशन प्रोसेस और एप्लीकेशंस। Then देखिए, सबसे पहले इसमें हम देखेंगे कि Microbial Fermentation क्या होता है। Microbial Fermentation जो है, it is the chemical transformation of organic substances into simpler compound by the action of enzyme. ये एक सिंपल ट्रांसफॉर्मेशन है जिससे कि जो ऑर्गेनिक सब्सटेंसेस हैं उनका कन्वर्शन हो जाता है साधारण कंपाउंड्स में, सिंपल कंपाउंड्स में। और कैसे होता है ये कन्वर्शन? ये कन्वर्शन होता है एंजाइम के एक्शन से और कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक कैटालिसिस से, है ना। कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक कैटालिसिस होता है या एंजाइम्स एक्ट करते हैं जिससे कि कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिजम्स जो हैं वो सिंपलर ऑर्गेनिज्म में कन्वर्ट हो जाते हैं। इसमें जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स भाग लेते हैं उसमें ज़्यादातर मोल्ड, ईस्ट और बैक्टीरिया होते हैं। ये जो फर्मेंटेशन वर्ड है ये एक लैटिन वर्ड से लिया गया है, लैटिन वर्ब था एक्चुअली, जिसका मतलब होता है बॉईल होना, उबलना। By fermentation the by products release during Microbial Fermentation, जो भी प्रोडक्ट Microbial Fermentation में रिलीज होते हैं वो ह्यूमन वेलफेयर के लिए, इंसान के लिए काम के होते हैं, इसलिए फर्मेंटेशन की जो प्रोसेस है वो इंडस्ट्रियल लेवल पे की जाती है। Then अगर इसकी हिस्ट्री की बात करें तो 1837 में सिग्नार्ड डी टोर ने और शिजवान फेडविक टिंजिंग ने, इन्होंने पेपर्स पब्लिश किए थे जिसमें उन्होंने ये बताया था कि ईस्ट बडिंग से रिप्रोड्यूस करता है। और श्वैन ने फिर ये बताया कि जो ग्रेप है, मतलब जो अंगूर है, अंगूर का जूस जो है वो ईस्ट को किल करने के लिए उसने सबसे पहले यूज़ किया। लेकिन टर्निंग पॉइंट फर्मेंटेशन इंडस्ट्री में लुइस पास्चर लाए, जिन्होंने ये बताया कि fermentation is initiated by living organisms. ठीक है, उन्होंने ये बताया कि फर्मेंटेशन लिविंग ऑर्गेनिज्म से इनिशिएट होता है। बस ये आप दो ही नाम लिखिएगा, याद रखिएगा। एक तो लुइस पास्चर लिखिएगा, हिस्ट्री थोड़ी बड़ी हो गई है, इसको थोड़ा सा आप अपने अकॉर्डिंग छोटा कर लीजिएगा, इतना ज़्यादा आपको देने की ज़रूरत नहीं है। तो आप सिर्फ एक तो ये जिन्होंने आइडिया दिया चार्ल्स गैग्नार्ड, इनका नाम दीजिएगा, लुइस पास्चर का नाम दीजिएगा, और डायरेक्टली 1897 में एक जर्मन केमिस्ट है एडवर्ड बचनर, उन्होंने ही extracted a juice from yeast, उन्होंने एक जूस एक्सट्रैक्ट किया और एक Then found to amusing this dead liquid would ferment a sugar solution. और ये भी देखा कि इसका जो जूस है वो शुगर सॉल्यूशन का फर्मेंटेशन कर सकता है। और बचनर को केमिस्ट्री में 1907 में यही काम करने के लिए, मतलब ये पता करने के लिए 1907 में नोबेल प्राइज़ मिला था। ठीक है, तो यहाँ तक ये डिस्कवर हो गया था कि किस तरीके से फर्मेंटेशन जो है वो आ, एक इंपॉर्टेंट प्रोसेस होता है जिससे ऐसे प्रोडक्ट्स बनाए जा सकते हैं जो कि ह्यूमन वेलफेयर के लिए इस्तेमाल करे जा सकते हैं, है ना। Then हम आएंगे सीधे Fermentation प्रोसेस पे। Fermentation occurs in the absence of oxygen. Fermentation की प्रोसेस ये तो ऑक्सीजन के एब्सेंस में होगी जिसे हम एनारोबिक कंडीशंस कहते हैं, या फिर ऑक्सीजन के प्रेजेंस में होगी जिसे हम एरोबिक कंडीशन कहते हैं। ईस्ट, मोल्ड, बैक्टीरिया, इन सब की प्रेजेंस में भी ये प्रोसेस हो सकती है। ये जो हैं ये एनर्जी ऑब्टेन करते हैं Fermentation से, है ना। If enough sugar is available, some yeast cells such as Saccharomyces cerevisiae prefer fermentation to aerobic respiration even when oxygen is abundant. जब भी शुगर अवेलेबल होती है तो कुछ इंपॉर्टेंट जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं जैसे सैक्रोमाइसिस सर्विशिया, वो Fermentation करते हैं एरोबिक प्रोसेस से, तब करते हैं जब ऑक्सीजन की अवेलेबिलिटी होती है, मतलब ऑक्सीजन प्रेजेंट होती है। ठीक है, तो दो तरह से Fermentation हो सकता है, एक ऑक्सीजन की प्रेजेंस में और ऑक्सीजन की एब्सेंस में। During fermentation process these beneficial microbes break down sugar. और इस प्रोसेस में होता क्या है कि जो बेनिफिशियल माइक्रोब्स होते हैं वो शुगर का और स्टार्च का ब्रेक डाउन करते हैं और इससे अल्कोहल और एसिड बना देते हैं। और ये जो तरीका है ये फूड प्रिजर्वेशन में बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है। जैसे अचार वगैरह हम प्रिजर्व करते हैं तो उसका प्रिंसिपल यही होता है, अचार में हम तेल डाल के प्रिजर्व करते हैं या किसी चीज़ में कभी हम शक्कर डाल के प्रिजर्व करते हैं। तो एक्चुअली होता क्या है कि जो बेनिफिशियल माइक्रोब्स होते हैं वो शुगर और स्टार्च को अल्कोहल में ब्रेक करते हैं, जिससे कि फूड ज़्यादा न्यूट्रिशियस हो जाता है एंड उसका प्रिजर्वेशन भी लॉन्गर पीरियड्स तक हो सकता है बिना स्पॉइलेज के। Then fermentation product provide necessary, provide enzyme necessary for digestion. Fermentation, fermentation के जो प्रोडक्ट होते हैं वो हमें नेसेसरी एंजाइम प्रोवाइड करते हैं डाइजेशन के लिए। This is important because human are born with a finite number of enzyme and that decrease, uh, decrease with age. Fermented food contain the enzyme required to break them down. Fermented food में वो सारे एंजाइम्स होते हैं जिसकी हमारी बॉडी को आवश्यकता होती है। और हमारी नेचुरल बॉडी सिस्टम में क्या होता है कि एंजाइम्स जो हैं वो प्रेजेंट तो होते हैं पर विद the age decrease होते हैं। तो Fermentation की जो प्रोसेस है वो हमें वो सारे एंजाइम्स प्रोवाइड कराती है जिनकी आवश्यकता होती है या जिनकी ज़रूरत होती है। Enzymes act by hydrolysis, a process of breaking down और pre-digesting complex organic molecule to smaller. Enzyme जो है वो हाइड्रोलिसिस से एक्ट करते हैं और ये एक प्रोसेस करते हैं जिससे कि ये एंजाइम की ही मदद से जो कॉम्प्लेक्स मॉलिक्यूल है उसका ब्रेकडाउन होता है सिंपल मॉलिक्यूल में, या फिर जो नॉन डाइजेस्टेबल कंपाउंड्स होते हैं उनका ब्रेकडाउन होता है डाइजेस्टेबल कंपाउंड में। For example the enzyme protease breaks down huge protein molecule. जो एंजाइम प्रोटीएस होता है वो बड़े प्रोटीन मॉलिक्यूल का ब्रेकडाउन करता है और उससे पेप्टाइड और पॉलीपेप्टाइड बनते हैं और बहुत सारे अमीनो एसिड बनते हैं जो कि बॉडी के अंदर इकट्ठे होते हैं। एंजाइम अमाइलेज जो होता है वो कार्बोहाइड्रेट के ऊपर वर्क करता है और कार्बोहाइड्रेट को सिंपल शुगर में तोड़ता है और इसी प्रकार से जो लाइपेस एंजाइम है वो फैट मॉलिक्यूल पे एक्ट करता है और इसे सिंपल फैटी एसिड में कन्वर्ट कर देता है। Fermentation also aids in pre digestion. During fermentation process the microbes feed on sugar and starch. जो फर्मेंटेशन की प्रोसेस होती है उसमें माइक्रोब शुगर और स्टार्च के ऊपर फीड करते हैं, यानी अपना खाना शुगर और स्टार्च से डिराइव करते हैं और जिससे फूड का ब्रेकडाउन होता है और कोई और भी उसे ब्रोकन डाउन फूड को कंज्यूम कर सकता है। Fermentation product differed with different micro organism. अलग अलग माइक्रो ऑर्गेनिज्म से बनने वाले अलग अलग फर्मेंटेड प्रोडक्ट्स होते हैं, है ना। और mainly the economic value of these product lead to the development of industrial microbiology. और इंडस्ट्रियल माइक्रोबायोलॉजी का जो डेवलपमेंट है वो इसी प्रोडक्ट से होता है। अब ये एक डायग्राम है, ऊपर मैंने एक पॉइंट था जो स्किप कर दिया था, ये वाला, ये आपको देने की ज़रूरत नहीं है। साइंस वर्किंग ऑफ फर्मेंटेशन, किस प्रिंसिपल पर फर्मेंटेशन होती है, ये आप इस डायग्राम के थ्रू ही माइक्रोबियल फर्मेंटेशन प्रोसेस को अच्छे से समझा सकते हैं, है ना। वरना वो देने से भी आपका नोट ज़्यादा बड़ा हो जाएगा। तो देखिए जैसे लैक्टोबैसिलस है, है ना, क्लॉस्ट्रीडियम है और सेक्रोमाइसिस है। ये ग्लाइकोलिसिस करेंगे। ग्लाइकोलिसिस वो प्रक्रिया है जिससे शुगर का ब्रेकडाउन हो जाता है पायरुविक एसिड में, है ना। तो ये ग्लाइकोलिसिस करेंगे और इससे पायरुविक एसिड का फॉर्मेशन होगा। पायरुविक एसिड को अगर ऑक्सीजन नहीं मिलेगी, अगर ऑक्सीजन की कमी होगी तो पायरुविक एसिड जो है, अगर उसे बिल्कुल ऑक्सीजन नहीं मिलेगी तो वो इथेनॉल में परिवर्तित होगा। अगर उसे ऑक्सीजन मिलेगी तो pyruvic acid Krebs cycle undergo करेगा और सी ओ टू और वाटर में कन्वर्ट हो जाएगा। और अगर पायरुविक एसिड को कम ऑक्सीजन मिलती है तो पायरुविक एसिड लैक्टिक एसिड में बदल जाता है। हमारी बॉडी में हर दिन ये प्रक्रिया होती है। जब हम भागते हैं, दौड़ते हैं या एक्सरसाइज करते हैं तो आपने ऑब्जर्व किया होगा कि एक पट-पट जैसी आवाज़ हमारी थाई मसल से या जो भी मसल एरिया यूज़ हो रहा होता है उससे आती है। तो वो जो होता है वो लैक्टिक एसिड के डिपोजिशन के कारण होता है। लैक्टिक एसिड के डिपोजिशन से मस्कुलर पेन्स वगैरह जनरेट होती है। तो जब भी पायरुविक एसिड को कम मात्रा में ऑक्सीजन मिलती है तो वो लैक्टिक एसिड में कन्वर्ट हो जाता है। और फिर ये जो फर्मेंटेशन, इससे चीज़, योगर्ट, पिकल ये इस पाथवे से इसका फॉर्मेशन होगा। अगर पायरुविक एसिड को बिल्कुल ऑक्सीजन नहीं मिला तो इथाइल ये अपना इथेनॉल, कार्बन डाइऑक्साइड और दूसरे इंडस्ट्रियल बाय प्रोडक्ट्स जैसे वाइन, बियर, फ्यूल ये बनाए जा सकते हैं। और अगर उसको ऑक्सीजन मिल जाए तो भी ये सॉरी ऑक्सीजन मिल जाए तो, तो वो क्रेब्स साइकिल माइटोकॉन्ड्रिया में एंटर कर जाएगा। यहाँ पर एक और तरीका ये है कि इसी से पायरुविक एसिड से ही ब्यूटाइल अल्कोहल, एसीटोन और कार्बन डाइऑक्साइड भी प्रोड्यूस होते हैं, जो कि रबर और फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्रीज़ में इस्तेमाल होते हैं। रबर और फार्म, दूसरे फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट्स के फर्मेंटेशन में इस्तेमाल किए जाते हैं। Then application क्या है Microbial Fermentation का? एप्लीकेशन ये है कि उससे कई सारे इंपॉर्टेंट प्रोडक्ट्स बनाए जा सकते हैं, जैसे कि अल्कोहल बेवरेजेस, बियर, वाइन, ये सारे product, grape, rice, grain, berries, इनका फर्मेंटेशन किया जा सकता है ना। ब्रूइंग कहते हैं अल्कोहलिक बेवरेजेस को फर्मेंटेशन से बनाने की प्रोसेस यहाँ ब्रूइंग कहलाती है, पूरी ब्रूइंग इंडस्ट्री कहलाती है, है ना, जो कि फर्मेंटेशन द्वारा अल्कोहल का प्रोडक्शन करती है। बियर की प्रोडक्शन से याद रखिएगा जुड़ा हुआ माइक्रो ऑर्गेनिज्म सैक्रोमाइसिस सर्विशिया है, जिसका इस्तेमाल करके, ये एक ईस्ट है, इसका इस्तेमाल करके बियर का प्रोडक्शन होता है। इसी तरह से योगर्ट, दही जैसा एक सब्सटेंस होता है योगर्ट, जिसको बनाने के लिए स्ट्रेप्टोकोकस लैक्टिस, लैक्टोबैसिलस बल्गेरिकस और लैक्टोबैसिलस एसिडोफिलस का इस्तेमाल होता है। ये जो बैक्टीरिया हैं ये मिल्क से लैक्टोस ले लेते हैं, उसे कंडेंस करते हैं और लैक्टिक एसिड का प्रोडक्शन करते हैं। इसी प्रकार से जो बेकिंग इंडस्ट्री है, ब्रेड मेकिंग वगैरह है, उसमें जो है थोड़ा शुगर और ईस्ट बैटर के अंदर डालकर फर्मेंटेशन किया जाता है और सी ओ टू का रिलीज होता है। ईस्ट एंजाइम जो है वो पूरा ये प्रोसेस कैरी करता है। कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो बल्कीनेस और टेक्सचर बढ़ा देती है मिल्क का, और कई प्रकार के बैक्टीरिया होते हैं जो कि इस प्रोसेस को स्पीड अप करते हैं, जिससे कि ब्रेड में डिज़ायर्ड फ्लेवर आ सके। लैक्टोबैसिलस डलबेक्की जो है वो फर्मेंटेशन प्रोसेस में मददगारी होता है। Then vitamin C के प्रोडक्शन में, विटामिन सी या एस्कॉर्बिक एसिड, ये ह्यूमन बीइंग की स्किन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, है ना। ये भी फर्मेंटेशन से प्रोड्यूस किया जा सकता है। डी सॉर्बिटॉल का कन्वर्शन होता है एल सॉर्बोस में, एल सॉर्बोस कन्वर्ट होता है एल एस्कॉर्बिक एसिड में और फाइनली विटामिन सी में। ये जो फर्मेंटेशन प्रोसेस है ये मीडिएट होता है ग्लूकेनोबैक्टर ऑक्सीडेंस से, है ना। ये मीडिएट होता है प्रोसेस से ग्लूकेनोबैक्टर ऑक्सीडेंस से। This is the reason why fermentation, इसी कारण से फर्मेंटेशन जो है वो एक इम्पॉर्टेंट प्रोसेस है विटामिन सी प्रोडक्शन में। Then fuel technology में इसका इस्तेमाल होता है। फ्यूल टेक्नोलॉजी में इस प्रोसेस को इस्तेमाल करते हैं। फर्मेंटेशन से इथाइल अल्कोहल या इथेनॉल प्रोड्यूस किया जा सकता है, जिसको गैसोल की तरह यूज़ किया जाता है, जो कि कॉम्बिनेशन है गैसोलीन और अल्कोहल का। Gasoline is used as fuel for cars. ये यूनाइटेड स्टेट में बहुत सारी कार्स में एज पेट्रोल यूज़ किया जाता है, क्योंकि ये एयर पोल्यूशन कम करता है, मतलब इससे ज़्यादा पॉल्यूशन नहीं होता। इसी प्रकार से मीथेन, वो भी एक इंपॉर्टेंट फ्यूल है जो कि फर्मेंटेशन द्वारा बनाया जाता है। मिथेनोसेक्रीसिया और मिथेनोथ्रिक्स के एक्शन से ये बनाया जाता है। देन वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट में फर्मेंटेशन प्रोसेस जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट में, जहाँ एक्टिवेटेड स्लज जो होती है उसके अंदर एरोबिक बैक्टीरिया जो प्रेजेंस हो, प्रेजेंट होता है वो फर्मेंटेशन द्वारा ऑर्गेनिक मटेरियल को कार्बन डाइऑक्साइड, वाटर और मिनरल सॉल्ट में कन्वर्ट कर देता है। फूड प्रिजर्वेशन इंडस्ट्री में भी बैक्टीरिया का इस्तेमाल, मतलब फर्मेंटेशन प्रोसेस का इस्तेमाल होता है। फर्मेंटेशन प्रोसेस जो है वो अच्छे बैक्टीरिया को एंकरेज करते हैं ताकि अच्छे बैक्टीरिया की ग्रोथ हो, और जो अच्छे बैक्टीरिया होते हैं वो फूड की स्पॉइलेज को प्रिवेंट करते हैं। इसी प्रकार बायोपॉलीमर का प्रोडक्शन, जो इम्पोर्टेंट बायोपॉलीमर्स होते हैं जिनका पैकेजिंग में जैसे स्टार्च, ग्लूकोज, जिलेटिन वगैरह के जो बड़े पॉलीमर्स होते हैं उनके प्रोडक्शन में भी फर्मेंटेशन इंडस्ट्री का रोल होता है। फर्मेंटेशन द्वारा ये प्रोड्यूस किए जा सकते हैं। जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स इसमें इन्वॉल्व होते हैं उसमें रोडोबैक्टर, सेप्रोरॉइड्स, माइकोबैक्टीरियम स्पीसीज है ना, डब्ल्यू एस आई, जेंथोमस है ना, ग्लूकेनोबैक्टर, बेसिलस सबसिलिस, ये सारे होते हैं। देन मेडिसिन में भी fermentation industry antibiotic production fermentation से की जाती है। जैसे कॉर्टिसोन जो है उसको डाइजोस्टिन एक प्लांट स्टीरॉयड होता है उससे प्रोड्यूस किया जाता है, और ये जो प्रोसेस है ये फर्मेंटेशन द्वारा की जाती है, और इसमें एक मोल्ड राइजोपस नाइग्रिकेंस जो है वो यूज़ में लाया जाता है। ठीक है, इसी प्रकार से इसके हेल्थ बेनिफिट्स भी हैं। फर्मेंटेशन जो है वो डाइजेशन को इम्प्रूव करता है। ऊपर भी मैंने बताया था कि फर्मेंटेशन जो है वो डाइजेशन को इम्प्रूव करता है by degrading nutrients into digestible form, और जो न्यूट्रिएंट्स होते हैं उसको ये डाइजेस्टेबल फॉर्म में कन्वर्ट कर देता है। Soybean is rich in protein that can't be digested without fermentation. Soybean एक ऐसा न्यूट्रिएंट है जो कि एक ऐसा कंपोनेंट है जो कि प्रोटीन में रिच है और वो बिना फर्मेंटेशन के डिवाइड डाइजेस्ट नहीं हो सकता। लैक्टोबैसिलाई जो है वो बीन को डाइजेस्टेबल अमीनो एसिड में कन्वर्ट करता है। बहुत सारे लोग लैक्टोज शुगर को टॉलरेट नहीं कर पाते। Through fermentation Bifidobacterium lactis convert lactose of the milk into digestible lactic acid. Fermentation से जो लैक्टोज है मिल्क का उसको कन्वर्ट करा जा सकता है डाइजेस्टेबल लैक्टिक एसिड में। वहाँ पर एक स्पीसीज होती है बिफीफोड बैक्टीरियम लैक्टिस। इस बैक्टीरिया की मदद से लैक्टोज को लैक्टिक एसिड में कन्वर्ट किया जा सकता है। बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जिनको आपने देखा होगा लैक्टोस इनसेंसिटिविटी होती है, इसलिए वो डायरेक्ट मिल्क कंज्यूम नहीं कर सकते। अब देखिए ग्लूकोज से इन्होंने बताया कैसे पायरुवेट बना। पायरुवेट को अगर एस्परजिलस का एक्शन दिया तो लैट्रिक लैक्टिक एसिड या सिट्रिक एसिड बनाने में काम आएगा। लैक्टोबैसिलस दिया, ये एक्चुअली एस्परजिलस से सिट्रिक एसिड बनता है, यहाँ पर गलत लिखा गया है, है ना। पायरुवेट को अगर फर्मेंट करेंगे अपन, मतलब फर्मेंटेशन प्रक्रिया चलेगी और एस्परजिलस नाइगर को यूज़ करेंगे तो सिट्रिक एसिड का प्रोडक्शन होगा। लैक्टोबैसिलस को यूज़ करेंगे लैक्टिक एसिड का प्रोडक्शन होगा। सैक्रोमाइसिस का एक्शन होगा अगर इस पर तो इथेनॉल का प्रोडक्शन हो सकता है और कार्बन डाइऑक्साइड का हो सकता है। ठीक है, तो ये था फर्मेंटेशन। I hope आपको समझ में आया होगा। ये बिल्कुल एक बेसिक Concept है फर्स्ट ईयर के हिसाब से। कुछ भी दिक्कत हो तो फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। Thank you very much.